दोस्तो इस अबते स्मैकडाउन में रोमरिस की जबरदर सवाप से देखने मिली ऐसा लग रहा था कि रोमरिस का अंडिस्प्यूटट इनुवर्सल चैंपिशिप के लिए अगला मैच सेट अप होगा लेकिन रोमरिस के टैटल्स के लिए अगला चैलेंजर नहीं मिल पाया इसी बज़ाए रोमरिस ने अंडिस्प्यूटट इटैक्टिम टैटल्स लेड लाइन में वापस लाने की बात की इसलिए दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्यों रोमरिस और सोलो सिको अंडिस्प्यूटट इटैक्टिम चैंपिशिप जीत सकते हैं दोस्तो सोलो सिको जब से में डोस सर में आये है तब इसे उन्हें बड़ा पुश मिला है हाला कि अभी तक उने टैटल पिचर में आने का मुका नहीं मिला इसे कारण नाइट आप चैंपिश में इनके पास अंडिस्प्यूटट इटैक्टिम चैंटल जीतने का मुका होगा रोमरिस को भी लंबा समय हो चुका है और टैक्टिम चैंटल नहीं जीत पाई इसे कारण अगर रोमरिस और सोलो सिकवा अंडिस्प्यूटट इटैक्टिम चैंटल जीत पाते हैं तो रोमरिस और सोलो सिकवा के लिए बड़ा यादगार पल होगा तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि रोमरीज और सोलो सिको अन्डिस्पूटेड टाइटल जितेंगे या फिर नहीं आपको क्या लगता है कोमेंट करके बताईए और उड़ो पसंद आए तो उड़ो को लाइक कर देना और चान को सब्सक्राइब करके बेल आइकन तो भी प्रेस करना मत भूलेगा